Good afternoon students. आपके Legal Studies वाले सब्जेक्ट में, Legal Studies वाले सब्जेक्ट में हम कॉन्ट्रैक्ट की एक क्लास कर चुके हैं। कॉन्ट्रैक्ट की आज अगली क्लास है, उसमें एसेंशियल्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हम देख रहे थे। छह एसेंशियल बातें आपको बताई थी। अब एक एक करके देखते हैं। पहले देखते हैं capacity to contract. Capacity to contract, ठीक है, कौन केपेबल होता है कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करने के, ये सेक्शन 11 बताता है हमें Indian Contract Act का। Who are competent to contract, who are competent to contract, ठीक है, कौन लोग कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो ये सीधे सीधे बताता है कोई भी जो मेजर हो, यानी कि अबव 18 इयर्स हो, ठीक है, अबव 18 इयर्स हो, और कोई भी जो साउंड माइंड का आदमी हो, ठीक है, यानी कि अगर एक माइनर ने कॉन्ट्रैक्ट किया या फिर एक लूनेटिक ने, एक अनसाउंड माइंड के आदमी ने कॉन्ट्रैक्ट किया, तो दोनों ही क्या होंगे, वॉइड। ठीक है, दोनों ही क्या होंगे, वॉइड। ठीक है, अच्छा सेक्शन 12 इसके आगे की एक बात बताता है हमें, बड़ी इंपॉर्टेंट। ठीक है, सेक्शन 12 हमें यह बताता है कि what is soundness of mind. Section 12 बताता है soundness of mind. Soundness of mind का मतलब होता है कि जब आप कॉन्ट्रैक्ट को देख के उसके टर्म्स एंड कंडीशन को पढ़ के you are capable of understanding it, आप कॉन्ट्रैक्ट को पढ़ के समझ पा रहे हैं कि उसमें क्या है, ठीक है, केपेबल ऑफ अंडरस्टैंडिंग it, ठीक है, आपको तब कहा जाएगा कि आपका पास एक साउंड माइंड है कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए। अच्छा, एक और बात, बड़ी इंपॉर्टेंट बात, एक बात और जान लीजिए, अनसाउंड माइंड का आदमी लूनेटिक भी हो सकता है, यानी कि जिससे कोई मेंटल प्रॉब्लम हो, या कोई आदमी जो इंटॉक्सिकेटेड हो, नशे में हो, वो भी हो सकता है, क्योंकि ये दोनों ही लोग कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स को पढ़ के they are not capable of understanding it. ठीक है, तो ये मैं किसके अंदर आपको पढ़ा रहा था, कंपिटेंसी ऑफ पार्टीज, जो एसेंशियल्स थे कॉन्ट्रैक्ट के, उनमें जो पहली चीज थी कंपिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट। तो कौन है कंपिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, uh, any person who is major and is of sound mind. अगला है फ्री कंसेंट।
कंसेंट फ्री होना चाहिए कॉन्ट्रैक्ट बनाने के लिए। अब देखिए एक बात समझिए, पहले तो आपका जो सेक्शन तेरह है वो डिफाइन करता है कंसेंट को। सेक्शन तेरह जो है Indian Contract Act का, वो कंसेंट को डिफाइन करेगा। कंसेंट का क्या मतलब होता है? Agreeing to the same thing in same sense, ठीक है, agreeing to the same thing in the same sense. इसी को लैटिन में क्या कहते हैं? कंसेंसस एड इडम, मतलब है मीटिंग ऑफ माइंड्स। इसका लिटरल मतलब है मीटिंग ऑफ माइंड्स। देखिए क्या मतलब है यहाँ पे, मान लीजिए ए और बी हैं, दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है। बी क्या है? ऑयल ट्रेडर है, तेल बेचता है। कितने टाइप का तेल बेचता है? पाँच टाइप के तेल बेचता है, फाइव टाइप ऑफ ऑयल्स बेचता है। ए ने कहा क्या तुम मुझे पचास रुपए पर लीटर के हिसाब से चार लीटर तेल बेचोगे, यानी कि दो सौ रुपए में। बी कहता हाँ बेचूँगा। क्या यहाँ पर कंसेंट है? कंसेंसस एड इडम है? नहीं है। क्यों नहीं है? तेल खरीदने और बेचने का अग्रीमेंट हुआ है। अरे बट कौन सा तेल? वो पाँच टाइप का बे-, बेचता है, सरसों का चाहिए, सोयाबीन चाहिए, ग्राउंडनट का चाहिए, पाम ऑयल चाहिए, चाहिए कौन सा? तो same thing in the same sense, जो चीज कही जा रही है उसी सेंस में, ठीक है। हमने कुछ सब बोला, आपने कुछ समझा, दोनों अग्री कर गए, वो उस कंसेंट की बात नहीं हो रही है। यहाँ पर agreeing to the same thing in the same sense, meeting of minds, दोनों का दिमाग मिल जाना चाहिए सेम पॉइंट पे, समझ गए? ये है कंसेंट। अब अगले आइए, अब फ्री तेरह मैंने डिफाइन कर दिया कि कंसेंट क्या है, चौदह डिफाइन करेगा कंसेंट फ्री कब है। कंसेंट फ्री कब है? फ्री कंसेंट, फ्री कंसेंट तब है जब पाँच चीजें ना हो। कौन सी पाँच चीजें? C U F M M, C U F M M. अगर ये पाँच चीजें नहीं हैं तो कंसेंट फ्री है। ये क्या है? सी से कोअर्जन, you से अनड्यू इन्फ्लुएंस, एफ से फ्रॉड, एम से मिसरिप्रेजेंटेशन, फिर से एम से मिस्टेक, और मिस्टेक भी आगे दो टाइप की, mistake of fact, mistake of law. ध्यान से देखिए, कंसेंट फ्री कम है, कब है? जब सी यू एफ एम एम ना हो। अब एक एक करके देखते हैं कोअर्शन क्या होता है। कोअर्शन मतलब होता है किसी को कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए इंड्यूस करना, उसे थ्रेट देके, उसे ध-, धमका के, किसी ऐसी चीज से धमका के जो आईपीसी में मना हो, इंडियन पीनल कोड में मना हो, ठीक है, ठीक है, किसी ऐसी चीज का थ्रेट देना, threatening to commit, threatening to commit an offence under IPC. और क्यों थ्रेट करना किसी को, क्यों थ्रेट करना? ताकि वो कॉन्ट्रैक्ट में आ जाए आपके साथ, मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट करो वरना मैं गोली मार दूँगा तुम्हें, मतलब मर्डर कर दूँगा। आईपीसी में मर्डर सेक्शन 300 में मना है, ऑफेंस है, तो कोअर्शन हो गया। मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट करो वरना खुद को मार दूँगा, सुसाइड कर लूँगा। चिक्कम अमीराजू वर्सेस चिक्कम सेसम्मा केस का नाम है। चिक्कम अमीराजू वर्सेस चिक्कम सेसम्मा, ऐसे ही है, अब क्या करें, ठीक है। क्या केस है ये? इसमें एक आदमी कहता है मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट करो वरना मैं सुसाइड कर लूँगा। अब भैया सुसाइड कर लो, हमको क्या, हम क्यों कॉन्ट्रैक्ट करें, लेकिन ये थ्रेट है। क्यों थ्रेट है? आईपीसी में मना भी है, आपको मालूम होना चाहिए। Attempt to commit suicide, attempt to commit suicide offence होता है, ठीक है। Attempt to commit suicide offence होता है, ठीक है। तो ये भी कोअर्शन के अंदर आएगा, आप समझ गए। कोअर्शन बड़ा आसान, तुरंत समझ गए। अनड्यू इन्फ्लुएंस क्या है? अनड्यू इन्फ्लुएंस के लिए कुछ चीजें जरूरी हैं। अनड्यू इन्फ्लुएंस में भी आप किसी को कॉन्ट्रैक्ट में जबरदस्ती लाते हैं। कैसे लाते हैं? ठीक है, because of the relation subsisting between the parties such that one party is in a position to dominate the will of the other party. ठीक है, one party in a position to dominate the will of another party. देखिए अनड्यू इन्फ्लुएंस में आप किसी से कॉन्ट्रैक्ट में आ रहे हैं और आप ऐसे आ रहे हैं कि आप दोनों के बीच में पहले से कोई रिलेशन है और आप उस रिलेशन में सुपीरियर हैं या आप ऐसी पोजीशन में हैं कि आप सामने वाले की विल को कंट्रोल कर सकते हैं, तो इसको अनड्यू इन्फ्लुएंस माना जा सकता है। जैसे मान लीजिए ए जो है ये पुलिस वाला है, बी जो है ये थीफ है, चोर है, इसको ये पुलिस वाला पकड़ लिया है, ठीक है, अपने पास रखा है। अब इसी समय पुलिस वाला कहता है थीफ से कि सुनो, मैंने देखा है तुम्हारे पास घर है अपना खुद का, और मैंने ज-, मुझे मालूम है कि वो घर पचास लाख रुपए का है, जल्दी से वो घर मुझे दस लाख रुपए में बेच दो, तुमको तुम्हारे खिलाफ मजबूत केस नहीं बनाऊंगा, तुम्हें छोड़ दूंगा। अब ये क्या हो रहा है यहाँ पर, चूंकि पुलिस वाले और रिलेशन, पुलिस वाले और चोर के बीच में एक रिलेशनशिप है पहले से। क्या रिलेशनशिप है? लीगल रिलेशनशिप है, ये चोर है, ये पुलिस है, ठीक है। अब इस रिलेशनशिप का फायदा उठाते हुए पुलिस वाले ने अपने लिए एक बेनिफिशियल कॉन्ट्रैक्ट बनवा लिया। पचास लाख का मकान, चोर का मकान, ठीक है, वो मकान मान लीजिए पूरी तरह लीगल है, चोर के उस मकान में कोई गलती नहीं है। पचास लाख का मकान दस लाख में खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट बनवा लिया, ये है अनड्यू इन्फ्लुएंस। एक और एग्जांपल देता हूं, मान लीजिए एक बेचारी अकेली महिला है, विडो है, ये क्या है, ये विडो है और यंग विडो है, अभी बाईस साल की है, ये छोटी है, इसके हस्बैंड की डेथ हो गई है, इसके जो इन लॉ हैं, इसके फादर इन लॉ हैं, काफी एजेड हैं, ठीक है, ये ऐसी पोजीशन में हैं जो इसको कंट्रोल कर सकते हैं। ये इससे कॉन्ट्रैक्ट करते हैं कि सुनो, मुझे अच्छे से मालूम है तुम्हारे पास प्रॉपर्टी है, हमारे नाम कर दो सस्ते में, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इनके बीच में कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट बनता है जिसको देख के ये लगता है कि अरे यार इसने अपनी चीज तो बहुत सस्ते में बेच दी, तो अनड्यू इन्फ्लुएंस हो सकता है। क्यों? क्योंकि एक पार्टी ऐसी पोजीशन में थी कि वो दूसरी वाली पार्टी के विल को, विल को, उसकी इच्छा शक्ति को डोमिनेट कर पाए कॉन्ट्रैक्ट अपने लिए फेवरल, फेवरेबल बनाने में। समझ रहे हैं? ठीक है, दोनों के बीच में कोई रिलेशन हो और एक पार्टी ऐसी पोजीशन में हो कि वो सामने वाले की विल को डोमिनेट कर सकती है, तब क्या होगा? अनड्यू इन्फ्लुएंस हो सकता है, ठीक है। और ट्रांजैक्शन भी ऐसा लगे देख के कि अनकॉन्शनेबल है, ठीक है। देखिए कॉन्ट्रैक्ट देख के ऐसा लग रहा है कि जो कॉन्ट्रैक्ट है वो अनकॉन्शनेबल है किसी एक आदमी के फेवर में, और उसके फेवर में है जो खुद ऐसी पोजीशन में है कि सामने वाले की पा-, विल को डोमिनेट कर सकता है। तो जो बर्डन ऑफ प्रूफ है ना, प्रूव करने का कि मैंने नहीं डोमिनेट किया सामने वाले को विल को, ये उसके ऊपर होगा जो डोमिनेट कर सकता है। जैसे पुलिस और चोर वाले एग्जाम्पल में पुलिस वाले को प्रूव करना होगा। जैसे मान लो ये कॉन्ट्रैक्ट गया कोर्ट में, जज पूछेंगे अबे यार एक बार बताओ पचास लाख की प्रॉपर्टी दस लाख में बेच दिए हो, है ना, और ऊपर से पुलिस वाले हो तुम, प्रूव करो कि तुमने कोई अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं दिया है।
प्रूव किसको करना पड़ेगा? जो डोमिनेटिंग पोजीशन में था। क्या कि तुमने अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं किया है, ठीक है, समझ गए? चलिए आसान है, ठीक है। अब आइए बहुत ही कॉमन चीज, फ्रॉड, ठीक है। फ्रॉड क्या होता है? देखिए फ्रॉड में चार चीजें हैं, ठीक है। पहला कि आप कोई ऐसी चीज बोलें जो आपको, जो आपको मालूम है कि झूठ है, ठीक है, जानबूझ के झूठ बोलना। अगले पन्ने पे आइए, फ्रॉड, फ्रॉड कब होगा? चार चीजें हैं, चार कंडीशंस में होगा फ्रॉड। नंबर वन, ठीक है, suggesting a fact to be true when it is known to be not true. कोई ऐसी चीज बोलना, झूठ बोलना, मुझे मालूम है कि ये चीज गलत है तब भी मैंने बोला कि नहीं नहीं ऐसा ही है, फ्रॉड, ठीक है। Active concealment of a fact, active concealment और पैसिव कंसीलमेंट में भी अंतर समझेंगे। एक्टिव जानबूझ के किसी चीज को छुपाना, ठीक है। क्या क्या आ गया? पहला तो suggesting a fact known to be, uh, suggesting a fact which is not known to be not true as true, यानी कि झूठ बोलना, किसी ऐसी चीज को बोलना जो हमको मालूम है कि नहीं होती है, ठीक है, हमको मालूम है कि गलत है लेकिन उसको एज अ सही, सही रिप्रेजेंट करना, ठीक है। तीसरा है promise made without intention to perform, किसी से वादा करना, ठीक है, और बिना किसी इंटेंशन के वादा करना कि हाँ हाँ कर दूंगा और मालूम है कि नहीं करोगे, ठीक है, ठीक है। Any other act fitted to deceive, कोई भी ऐसा act, any act fitted to deceive. आप एक एग्जांपल लीजिए, मान लीजिए कि आप ए हैं, ठीक है, मान लीजिए आप ए हैं और आप क्या हैं, हॉर्स ट्रेडर हैं, घोड़ा बेचते हैं, ठीक है, और आपके पास बी आया, बी बायर है, खरीदने आया है घोड़ा आपसे। बी एक घोड़े को चेक करता है, कहता है कि यार ये घोड़ा मुझे मस्त लग रहा है, मैं यही घोड़ा खरीदूंगा। आपने कहा हाँ हाँ भाई ले लो, ठीक है। अब आपको मालूम है कि वो घोड़ा मस्त नहीं है, उसके पीछे वाले पैर में कोई दिक्कत है, पर बी ने आपसे पूछा नहीं कि भाई इस घोड़े को कोई दिक्कत तो नहीं है, तो आपने बताया नहीं। यहाँ पर फ्रॉड नहीं होगा, ध्यान दीजिएगा। आपने एक्टिव कंसीलमेंट नहीं किया, आपने जानबूझ के कोई चीज नहीं छुपाई है, आपने पूछा नहीं तो मैंने बताया नहीं। याद रखिए एक प्रिंसिपल होता है कैविएट एम्प्टोर, बायर बिवेयर। जो आदमी खरीद रहा होता है ये इसकी ड्यूटी होती है कि वो चीज को अच्छे से जाँच परख के, ठोक पीट के, ट्राई करके ले, ठीक है, क्योंकि दुकानदार की जिम्मेदारी नहीं होगी कि वो आपको बताए। आप टीवी खरीदने गए, हॉर्स का एग्जांपल हटा देते हैं, टीवी खरीदने गए, आपने बोला कि वह क्या मस्त टीवी है, मैं यही खरीदूँगा। दुकानदार ने कहा हाँ भैया खरीद लो। दुकानदार को धीमे से मालूम है कि उस टीवी में गड़बड़ है कुछ, पर आपने पूछा ही नहीं कि क्या उस टीवी में कोई गड़बड़ है, तो मैंने बताया नहीं। अब इसका उल्टा करते हैं, एक्टिव कंसीलमेंट कब होगा? मान लीजिए मैंने पूछ लिया आपसे कि भाई तुम बता नहीं रहे हो इस घोड़े में कोई दिक्कत है या नहीं, तो मैं मान लेता हूँ कि इस घोड़े में कोई दिक्कत नहीं है। आप अभी भी चुप रहे, जबकि आपको बोलना चाहिए था कि इस घोड़े में दिक्कत है। आपने पूछा जानबूझ के कि भाई इस घोड़े में स्पेसिफिकली या इस टीवी में कोई दिक्कत तो नहीं है, अब मैंने झूठ बोल दिया, नहीं भाई कोई दिक्कत नहीं है, ये फ्रॉड कर दिया मैंने। अगर तुमने पूछ लिया और मैंने छुरा ली, छुपा ली वो बात, तो एक्टिव कंसीलमेंट हो जाएगा। पर तुमने नहीं पूछा और मैंने नहीं बताई वो बात, तो पैसिव कंसीलमेंट हो जाएगा। वो फ्रॉड नहीं है, एक्टिव कंसीलमेंट फ्रॉड है, ठीक है। और झूठ बोलना तो फ्रॉड है ही, कोई सामान बेचने के लिए कह दिया, कोई सामान खरीदने आया, तुमने कहा, उसने पूछा कि यार मुझको ऐसा टीवी चाहिए जिस जो फोर के चला पाए, तुमने कहा हाँ भाई ये टीवी फोर के चला लेता है, जबकि वो फोर के नहीं चला पाता है, तुमने झूठ बोला, फ्रॉड किया, ये तो समझाने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। फ्रॉड भी हो गया, अगले पे आओ, ठीक है, फ्रॉड भी हो गया। अब है मिस रिप्रेजेंटेशन। याद रखो फ्रॉड और मिस रिप्रेजेंटेशन में हल्का सा अंतर है। मिस रिप्रेजेंटेशन में भी तुम एक इनकरेक्ट चीज बता रहे हो, ठीक है। मिस रिप्रेजेंटेशन में भी तुमने गलत रिप्रेजेंटेशन दिया है, कुछ तो गलत बताया है, ठीक है, लेकिन वो चीज कॉन्ट्रैक्ट के लिए एसेंशियल नहीं है, वो चीज हमारे तुम्हारे कॉन्ट्रैक्ट के लिए एसेंशियल नहीं है, ठीक है। ठीक है, मिस रिप्रेजेंटेशन क्या है?
ठीक है, आपने असर्ट किया, असर्शन ऑफ ए फैक्ट, ठीक है, आपने असर्ट किया कोई फैक्ट, आपने कोई बात बोली, ठीक है, in a manner not warranted, आपसे पूछी नहीं गई थी, in a manner not warranted, ठीक है, assertion of a fact number एक, in a manner not warranted, आपसे पूछी नहीं गई थी, ठीक है, ठीक है, of that which is not true, of that which is not true, ठीक है, of that which is not true, वो बात सही नहीं है, ठीक है, though he believes it to be true, लेकिन आपको लगता है कि वो ट्रू है। देखिए फ्रॉड में क्या था, आपको मालूम है कि आप झूठ बोल रहे हैं, वो चीज नहीं है। मिसरिप्रेजेंटेशन में आपने गलत चीज बोल दी जो आपसे पूछी भी नहीं गई थी, लेकिन आपको दो, though he believes it to be true, though he believes it to be true. मान लीजिए कोई आया आपकी फैक्ट्री में, आपकी फैक्ट्री आप गारमेंट मैन्युफैक्चर करते हैं, कपड़े बनाते हैं, डन, ओके। एक रिटेलर है, वो कपड़े बेचता है, आपकी फैक्ट्री में आया, देख रहा था कि सब बढ़िया मस्त क्या फैक्ट्री है, यहीं से कपड़े मंगाऊँगा बेचने के लिए। उसने आपसे पूछा नहीं, बट आपने बता दिया, मालूम है मेरी फैक्ट्री में हर दिन 500 यूनिट कपड़ा बनता है। अब आपकी फैक्ट्री में 500 नहीं 300 यूनिट कपड़ा बनता था, और इस बात से कोई रिटेलर को फर्क भी नहीं पड़ता, लेकिन इस बात से वो इंप्रेस हो गया, अरे वाह यार 500, तुरंत उसने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, ठीक है। अब आपको लग रहा था कि ती-, 500 बनता है, आपको खुद नहीं मालूम था 300 ही बनता है, आपने गलत चीज तो बोली, असर्शन आपने किया एक फैक्ट का, और आपसे पूछा भी नहीं गया था, नॉट वारंटेड, ठीक है, और वो ट्रू भी नहीं है, not true, though he believes it to be true, लेकिन आपको लगता है कि वो ट्रू है, ठीक है। मतलब एक तरीके से आप समझ रहे हैं, मिसरिप्रेजेंटेशन किसी कॉन्ट्रैक्ट की एसेंशियल चीज को हिट नहीं करती है। मतलब अगर आपने स्टेटमेंट नहीं भी बोला, हो सकता है वो आपसे कॉन्ट्रैक्ट करना चाह ही रहा था, बस आपने मिस रिप्रेजेंट कर दिया, अपने आप को थोड़ा गलत दिखा दिया, ठीक है, अपने आप को थोड़ा अलग दिखा दिया, जैसे आप हैं नहीं, आपके यहाँ इतना बनता नहीं है, लेकिन आपने दिखा दिया, ठीक है, कोई बात नहीं, ठीक है। मिस रिप्रेजेंटेशन एक और तरीके से हो सकता है, ठीक है, कोई ब्रीच ऑफ ड्यूटी आप करते हैं बिना किसी डिसीव करने की इंटेंशन के, ठीक है, कोई ड्यूटी आप ब्रीच करते हैं बिना किसी डिसीव करने की इंटेंशन के, ठीक है। हालाँकि मिस रिप्रेजेंटेशन के लिए इतना जानना ही आपको जरूरी है, काफी इतना ही लिखाएँगे और एग्जाम्पल के साथ डिफरेंशिएट कर पाएँगे, आपका हो जाएगा काम एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। अब आइए मिस्टेक, भारी मिस्टेक हो गया, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है।
अब देखिए मिस्टेक, अब मिस्टेक फैक्ट का भी हो सकता है, मिस्टेक लॉ का भी हो सकता है। मान लीजिए दोनों पार्टी, ऊपर लिख रहा हूँ मिस्टेक, दोनों पार्टी को कॉन्ट्रैक्ट के फैक्ट को लेके कोई मिस्टेक है, ठीक है, दोनों पार्टी को कॉन्ट्रैक्ट के फैक्ट को लेके कोई मिस्टेक है, ठीक है। क्या है, जैसे मान लीजिए ए और बी ने कॉन्ट्रैक्ट किया घोड़ा बेचने और खरीदने के लिए, और जब वो ये कॉन्ट्रैक्ट कर रहे थे तो दोनों को ये नहीं पता था कि वो घोड़ा मर चुका है, तो कॉन्ट्रैक्ट क्या हो गया, वॉइड। ये एक बात याद रखिए, अगर दोनों पार्टी यानी कि ए और बी, व्हेन बोथ पार्टीज, मेरी बात को दिमाग में डालिए, when both parties are under a mistake as to a matter of fact essential to the agreement, the agreement is void. कोई ऐसा फैक्ट जो अग्रीमेंट के लिए एसेंशियल हो, जरूरी हो, अगर दोनों पार्टी ऐसे फैक्ट को लेके कंफ्यूज्ड है, मिस्टेक में, तो वो अग्रीमेंट वॉइड होगा, कॉन्ट्रैक्ट बनेगा ही नहीं। अच्छा, मिस्टेक ऑफ लॉ, हम दोनों को लॉ नहीं पता है कोई, ठीक है। एक बात याद रखिए, अब लॉ भी दो टाइप का हो सकता है, कोई इंडियन लॉ और mistake as to foreign law. देखिए mistake as to foreign law है तब तो ये सिंपल मिस्टेक ऑफ फैक्ट का ही काम करेगा। जैसे मिस्टेक ऑफ फैक्ट में अग्रीमेंट वॉइड हो जा रहा था, वैसे अगर mistake as to foreign law है दोनों पार्टी को, तो मिस्टेक ऑफ फैक्ट वाला ही काम होगा, यानी कि चीज वॉइड हो जाएगी अग्रीमेंट, ठीक है, mistake of fact void. Indian law को लेके अगर दोनों पार्टी को कोई कंफ्यूजन है, याद रखिएगा नॉट वॉइडेबल। वॉइडेबल यानी कि वॉइड नहीं कर सकती कोई party, not voidable. Not voidable act में लिखा है, नॉट वॉइडेबल मतलब वैलिड, वॉइडेबल मतलब जिसको बंद किया जा सकता है कॉन्ट्रैक्ट को, नॉट वॉइडेबल मतलब उसको बंद नहीं किया जा सकता है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। यानी कि अगर mistake as to Indian law है, हमको यही नहीं पता कि इंडिया में कोई लॉ था, तो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड नहीं हो जाएगा या वॉइडेबल नहीं हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट सही चलेगा। लेकिन अगर mistake as to foreign law है तो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाएगा। मिस्टेक एज टू फैक्ट है, और फैक्ट भी कैसा, कोई ऐसा fact that is essential to the contract, contract के लिए जरूरी फैक्ट है वो, एसेंशियल टू द कॉन्ट्रैक्ट। जैसे हम घोड़े कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, हमें पता ही नहीं घोड़ा मर गया है, ठीक है, तो फिर वो मिस्टेक एज टू फैक्ट हो जाएगा, ठीक है। एक और बात एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे मैंने कोई, मुझे क्या करनी है, मुझे करना है एडिटिंग, बहुत भारी एडिटिंग करनी है वीडियो की, मुझे मुझे कोई ऐसा कंप्यूटर चाहिए जिसमें ग्राफिक्स कार्ड जबरदस्त हो, ठीक है, जबरदस्त हो।
अब मैंने आपसे बोला कि भाई मुझे ऐसा कंप्यूटर, आप कंप्यूटर बेचते हैं मान लीजिए, मैंने आपसे बोला कि भाई मुझे बस ज़बरदस्त परफॉर्मेंस वाला कंप्यूटर चाहिए और ऐसा कंप्यूटर चाहिए जो एडिटिंग का काम करवा पाए। अब आपको नॉलेज नहीं थी, ठीक है, अब आपको नहीं नॉलेज थी कि जो कुछ ऐसे ग्राफिक कार्ड होते हैं जो उतना बढ़िया काम नहीं कर पाते, आपने वो बेच दिया, मिस्टेक में थे आप फैक्ट को लेके, ठीक है, आपको मालूम ही नहीं था कि जो ग्राफिक कार्ड आप मुझे बेच रहे हैं वो वो काम कर ही नहीं सकता, तो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाएगा, अग्रीमेंट वॉइड हो जाएगा, सॉरी कॉन्ट्रैक्ट तो बना ही नहीं तो वॉइड क्या कहेंगे, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद क्या आता है आपके सिलेबस में? इसके बाद आपके सिलेबस में आता है तेईस से, अच्छा ठीक है, अब आता है आपके कॉन्ट्रैक्ट में वॉइड अग्रीमेंट, ठीक है, वॉइड अग्रीमेंट्स कौन कौन से होंगे, ठीक है, वॉइड अग्रीमेंट्स कौन कौन से होंगे। सबसे पहला वॉइड अग्रीमेंट है, एक सेकेंड बस, just give me a moment.
ठीक है, अब अग्रीमेंट कौन कौन से वॉइड होते हैं? पहले तो वो अग्रीमेंट वॉइड हो जाते हैं भैया जिनमें कंसिडरेशन और ऑब्जेक्ट जो है वो कंसिडरेशन या ऑब्जेक्ट अनलॉफुल हो, ठीक है। अब कौन से कंसिडरेशन और ऑब्जेक्ट लॉफुल होते हैं, कौन से अनलॉफुल होते हैं? देखिए अनलॉफुल कौन कौन से होते हैं? अगर फॉरबिडन बाय लॉ है, लॉ में मना है, हम ड्रग्स बेचने खरीदने के लिए करें तो लॉ में मना है, ठीक है, फॉरबिडन बाय लॉ, ठीक है, फॉरबिडन बाय लॉ। दूसरा क्या है? इफ परमिटेड, ठीक है, defeat the provisions of any law. ऐसा कंसिडरेशन है जो अगर परमिट कर दिया जाए, if permitted would defeat provisions of law, ठीक है, ऐसा है कि अगर परमिट कर दिया जाए तो it would defeat the provisions of the law, ठीक है, ठीक है, या is oppose to public policy, ठीक है, is oppose to public policy, या फिर, या फिर इन्वॉल्व्स और implies injury to a person. अब देखिए ये सब आप समझ जाएँगे, ठीक है, ये सब आप समझ जाएँगे, आपको इसमें बस कंफ्यूजन हो रही होगी, if permitted would defeat the provisions of the law. देखिए कोई चीज एकदम फॉरबिडन बाय लॉ है, मतलब लॉ में मना है तो, तो अनलॉफुल हो ही जाएगी, ठीक है। कोई चीज अपोज टू पब्लिक पॉलिसी है, मतलब जो सरकार की आपकी पॉलिसी है, पब्लिक पॉलिसी है, उसके खिलाफ है, वो भी अनलॉफुल हो जाएगी। किसी उस कंसिडरेशन से किसी को इंजरी हो रही है, ठीक है, implies injury to a person और प्रॉपर्टी, तो भी अनलॉफुल हो जाएगी। ये तीनों समझ में आ रहे हैं। सर ये कैसे है, if permitted would defeat provisions of law? देखिए मान लीजिए एक जमीन है, इस जमीन पे आप टैक्स नहीं भर रहे हैं, नहीं भर रहे हैं, सरकार का क्या करेगी, आपकी जमीन ले लेगी और उसको क्या करेगी, ऑक्शन करवा देगी, बेच देगी, नीलाम करवा देगी, ठीक है।
ऑक्शन में आपकी जमीन के तीन टुकड़े हुए, तीन लोगों ने खरीदा, एक्स, वाई और जेड। मान लीजिए आप ए हैं, इतना हिस्सा जेड ने, एक्स ने खरीद लिया आपका, आपकी जमीन का इतना हिस्सा वाई ने खरीद लिया, इतना जेड ने खरीद लिया। सरकार करा रही थी ऑक्शन, ये पैसा सरकार को गया, आपको कुछ नहीं मिला। बाद में पता चला ये तीनों आपके लिए काम करते हैं, इन्होंने प्रॉपर्टी खरीदी सरकार से और आप ही को दे दी। अब देख के बताओ, इन इसके और इन तीनों के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है वो सिंपल जमीन का ही तो है, तो फॉरबिडन बाय लॉ तो है नहीं, जमीन खरीदना बेचना फॉरबिडन बाय लॉ तो है नहीं। तो यहाँ हो क्या रहा है, जो दूसरी चीज है, if permitted would defeat provisions of law. अगर हम ये ट्रांजैक्शन अलाउ कर देते हैं तो फिर लॉ का जो पर्पस था, पर्पस क्या था लॉ का, कि आपको आपकी जमीन से दूर रखा जाए क्योंकि आप टैक्स नहीं भर रहे थे, वही डिफीट हो जाएगा अगर हम उन्हीं लोगों को आपको जमीन वापस बेचने को दे दें। आप समझ रहे हैं? ठीक है, तो ये था जब कंसिडरेशन लॉ, कंसिडरेशन और ऑब्जेक्ट जो है वो लॉफुल हो, ठीक है, और अनलॉफुल के ये हैं, ये अनलॉफुल ऑब्जेक्ट्स या कंसिडरेशन है, अगर ये नहीं है तो लॉफुल है फिर। ठीक है, अगला देखते हैं, अगला देखते हैं। तेईस के बाद जो सेक्शन है वो चौबीस है, और वो सिंपली ये कहता है कि मान लो, क्या मान लो, मान लो अगर कोई part of a single consideration for one or more objects और और any one or any part of any one of several consideration for a single object is unlawful, the agreement is void. देखिए सिंपल सी बात है, ए प्रॉमिस करता है, क्या करता है कि वो बी के लिए सुपरिंटेंडेंट का काम करेगा, देखेगा, उसका काम करवाएगा। मान लो बी का कोई गोडाउन है, ठीक है, सुपरिंटेंडेंट का काम करेगा बी के लिए, और बी उसे मंथली सैलरी देगा, बी उसे मंथली सैलरी देगा, ठीक है। अब क्या होगा, काम जो था सुपरिंटेंडेंट करने का वो ये था कि बी जो है वो इंडिगो का मैन्युफैक्चरर है, इंडिगो का मैन्युफैक्चरर है, और कुछ इलीगल काम भी होते हैं, इलीगल ट्रैफिकिंग भी होती है उसके गोडाउन में, दोनों काम होते हैं। तो पैसा क्यों मिल रहा है? सुपरिटेंडेंट करने का काम मिल के लिए मिल रहा है। क्या सुपरिटेंडेंट किया जा रहा है? इंडिगो और इलीगल ट्रैफिकिंग। ये कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाएगा, ठीक है, ये कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब आइए एक बड़ा इंटरेस्टिंग सेक्शन है, सेक्शन पच्चीस, ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग सेक्शन है। देखिए, agreements without consideration वॉइड के एक्सेप्शंस देगा ये। देखिए, हमने पढ़ा था कॉन्ट्रैक्ट के जो एसेंशियल फीचर्स होते हैं उसमें कंसिडरेशन एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है। ये कहा जाता है कि बिना कंसिडरेशन के कॉन्ट्रैक्ट क्या है, वॉइड है, मतलब वॉइड एग्रीमेंट है। अगर कंसिडरेशन नहीं है कॉन्ट्रैक्ट में तो कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है, ठीक है। लेकिन इसका एक एक्सेप्शन देता है आपको सेक्शन 25, और आगे भी इसके कुछ एक्सेप्शन हैं जिनको क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट्स कहते हैं, लेकिन वो आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है, ठीक है। अभी हम बस इतना देखते हैं कि सेक्शन 25 क्या कहता है। सेक्शन 25 ये कह रहा है कि अग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन जो है वो वॉइड है। अग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन क्या है, वो वॉइड है। लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शन देता है। पहला एक्सेप्शन क्या है, ठीक है, मान लीजिए कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है नेचुरल लव और अफेक्शन में, नेचुरल लव और अफेक्शन में कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है और वो रिटर्न होता है, ठीक है, रिटर्न होता है और रजिस्टर्ड होता है, ठीक है, रिटर्न होता है और रजिस्टर्ड होता है, ठीक है, और नियर रिलेशन की पार्टीज के बीच में होता है। मैंने क्या क्या बोला, मान लीजिए कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है, वो नेचुरल लव और अफेक्शन से हो रहा है, वो रिटर्न है और रजिस्टर्ड है और नियर रिलेशन के बीच में है, तो बिना कंसिडरेशन के भी ये अग्रीमेंट वैलिड होगा या एनफोर्सिएबल होगा। कैसे? ए और बी हैं, फादर और सन। फादर कहता है बी से कि मैं तुम्हें 50 लाख रुपए दूँगा, पक्का दूँगा, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, दूँगा। बी कहता है कि पापा पापा बस एक काम करिए, आप जो ये मुझसे वादा कर रहे हैं इसको रिटर्न करवा लीजिए और चल के रजिस्टर करवा लेते हैं कोर्ट में। कोर्ट में मतलब रजिस्ट्री ऑफिस होता है नोटरी वाला, ठीक है, रजिस्टर करवा लेते हैं। अगर ये हो गया तो ये चीज वैलिड होगी। हालाँकि देखिए तो कोई कंसिडरेशन नहीं है, बेटा थोड़ी बाप को कुछ दे रहा है, बाप ने बस कहा कि मैं तुम्हें 50 लाख दूँगा क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। ये चीज रिटर्न और रजिस्टर करा ली और दोनों के बीच में नियर रिलेशन भी है। अब इस अग्रीमेंट में कोई कंसिडरेशन नहीं है, लेकिन फिर भी ये कन-, ये अग्रीमेंट वैलिड होगा, ठीक है। अगला, अगला, ठीक है, it is a promise to compensate, It is a promise to compensate, compensate, ठीक है, a person who has already done something, ठीक है, who has already done something for the promiser, ठीक है, ठीक है, समथिंग फॉर द प्रॉमिसर, जिसने प्रॉमिस किया आप उसके लिए ऑलरेडी कुछ कर चुके हैं, ठीक है, और उसने प्रॉमिस किया है कि वो आपको उसके लिए पेमेंट करेगा। जैसे एक, एक हस्बैंड वाइफ जा रहे थे अपने बच्चे के साथ पार्क में, उनका बच्चा पार्क में गिर के डूबने लगा। एक पार्सर भाई खड़ा था वहाँ पे, एक नॉर्मल रैंडम आदमी, वो देखता है कि अरे बच्चा डूब रहा है, तुरंत पानी में कूदता है, उनकी जान बचा लेता है। अब माँ बाप उससे कहते हैं कि भाई प्लीज हमारे बच्चे की जान बचा लो, तुमको जो कहोगे वो देंगे, वो बचा लेता है जान। अब उसने आपके लिए काम कर दिया है, जान बचा ली है, आपने उसे प्रॉमिस किया है कि आप उसे फ्यूचर में देंगे। अब ध्यान से देखिए तो उस समय जब उनका बच्चा डूब रहा था तो आप उनके लिए कुछ करें ये जरूरी नहीं था, डूब के मर जाने देते, लेकिन आपने ये किया क्योंकि उन्होंने आपको प्रॉमिस किया किसी चीज के लिए पे करने के लिए जो आप ऑलरेडी कर चुके हैं उनके लिए। जैसे देखिए कंसिडरेशन नहीं था, है ना, माँ बाप आ-, आप उनके लिए कुछ करें, जैसे देखिए माँ बाप जा रहे हैं, बच्चा डूब रहा है, अभी आप बच्चे को बचाने नहीं गए हैं, ठीक है, आप जाते हैं बच्चे को बचाने, आपको उसके बदले कुछ नहीं मिल रहा है, कन-, अभी आपकी उनके माँ बाप से बात हुई ही नहीं है, आपने बस देखा बच्चा डूब रहा है, आप चले गए, आपने बचा लिया। अब माँ बाप आपसे वादा करते हैं कि आप तुमको पक्का पैसा देंगे, ये याद रखिएगा वैलिड होगा, इवन तो ये वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं है लेकिन ये अग्रीमेंट एनफोर्सिएबल होगा, ठीक है। वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के लिए क्या क्या जरूरी होता है, पहले ऑफर दें, फिर तुम एक्सेप्ट करो, तो फिर जो प्रपोजल है वो प्रॉमिस बन जाए और किसी कंसिडरेशन के लिए हो, ये सब कहाँ हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। हमने तो पहले ही तुम्हारे लिए काम कर दिया, ऑफर ऑफर कुछ भी नहीं दिया, सीधे काम कर दिया, कंसिडरेशन तुमको दे दिया। अब तुमने प्रॉमिस किया है कि तुम मुझे मेरे लिए कुछ करोगे, ठीक है, तो ये भी वैलिड होगा, ये अग्रीमेंट वैलिड होगा, ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा लेकिन ये अग्रीमेंट एनफोर्सिएबल होगा, ठीक है। तीसरा, ठीक है, प्रॉमिस ही है, मेड इन राइटिंग ही है, to pay A time barred debt. मान लीजिए ए है, बी है, बी ने ए से दस लाख रुपए लिए थे, कितने टाइम के लिए लिए थे? बोला था मैं तुम्हें पांच साल में, फाइव इयर्स में वापस कर दूंगा इंटरेस्ट के साथ। फाइव ईयर बीत गए, बी वापस नहीं कर पाया, ठीक है, दस लाख बी के पास गए, पांच साल बीत गए, बी वापस नहीं कर पाया, ठीक है। अभी ए के पास चांस है, जैसे मान लो पैसे लिए दो हज़ार दस में, तो वापस कब करने होंगे? दो हज़ार पंद्रह में। दो हज़ार पंद्रह आ गया, बी वापस नहीं कर पा रहा है, ठीक है। अब टाइम बार्ड डेट का क्या मतलब होता है समझो। अभी ए बी के ऊपर केस कर सकता है अपने पैसे के लिए, कर सकता है, पैसे नहीं दे रहा वो। ए लेकिन केस नहीं करता है, ए के पास बहुत पैसा है, ए को याद ही नहीं रहता, ए कहता है छोड़ो जाओ। अब दस साल और बीत जाते हैं, दो हज़ार पच्चीस आ जाता है मान लो, ठीक है। अब कुछ चीजें होती हैं लॉ में जिसके ऊपर आप केस तभी कर सकते हैं जब तक टाइम है। मान लेते हैं दस साल तक ही आप केस कर सकते थे किसी लोन के लिए, दस साल बीत गए, दो हज़ार पच्चीस आ गया, छब्बीस आ गया मान लो। अब ए को याद आया कि अरे यार बी से पैसे लेने थे, लेकिन अब तो ए केस भी नहीं कर सकता, अब बेचारा ये क्या करे। बी के अंदर एकदम से एक आती है एक अंतरात्मा, बी वादा करता है ए से कि भाई कोई बात नहीं, तुमने मेरी जरूरत के समय मदद की थी, तुम मुझसे लीगली अब पैसा नहीं मांग सकते हो क्योंकि टाइम बीत गया है, लेकिन मैं प्रॉमिस करता हूं, राइटिंग में लिख के देता हूं कि मैं तुम्हें ये जो टाइम बार्ड डेट है ये मैं वापस पे करूंगा। अब याद रखिए ये अग्रीमेंट भी बिना कंसिडरेशन के है, लेकिन, लेकिन ये वैलिड अग्रीमेंट होगी और ये एनफोर्स कराई जा सकेगी, ठीक है। उसके बाद तीन चीजें आती हैं, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, ठीक है। ये तीनों अग्रीमेंट वॉइड होने वाले हैं, पहले बता दो, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस तीनों। ये है रिस्ट्रेंट ऑफ मैरिज, ये है रिस्ट्रेंट ऑफ ट्रेड, ये है रिस्ट्रेंट ऑफ लीगल प्रोसीडिंग। कोई भी ऐसा अग्रीमेंट, कोई भी ऐसा अग्रीमेंट, ध्यान से सुनना, कोई भी ऐसा अग्रीमेंट, ठीक है, जो किसी को शादी करने से रोकता हो, कह दें कि भैया तुम अगर शादी नहीं करोगे तो मैं तुम्हें दस लाख रुपए दूंगा, ये अग्रीमेंट वॉइड है। Agreement in restraint of marriage, marriage void, ये कोई कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं बना, ठीक है। Agreement in restraint of trade, भाई मैं तुम्हें दस लाख रुपए दूंगा, तुम बिजनेस मत करो, ये, ये भी वॉइड है, ठीक है। लेकिन इसका एक एक्सेप्शन है। मान लीजिए आप किसी एरिया में बिजनेस कर रहे थे, रेस्टोरेंट चला रहे थे आप, मैं आपको सत्ताईस का एक्सेप्शन बता रहा हूं, exception to section 27, यानी कि agreement in restraint of trade का अग्रीमेंट इन रिस्ट्रेंट, ये तीनों ही वॉइड है। Agreement in restraint of trade का एक्सेप्शन बता रहा हूं। मान लीजिए आपका रेस्टोरेंट है, ठीक है, आप ए हैं, आपका रेस्टोरेंट है, एक एरिया में है, खूब चलता है, खूब नाम है इस रेस्टोरेंट का। अब आप ये रेस्टोरेंट बेच देते हैं बी को, गुडविल के साथ बेच देते हैं। गुडविल का मतलब याद रखिएगा, गुडविल का मतलब होता है आपका नाम जो आपने कमाया है, ठीक है, आपका जो रेस्टोरेंट फेमस हुआ है जिस नाम से लोग ट्रस्ट करते हैं, जैसे फेमस रेस्टोरेंट होते हैं हर शहर में। गुडविल बेचने का मतलब है कि आपने अपना जो गुडविल, जो आपने नाम कमाया है वो भी बेच दिया है, मतलब आप इसी नाम से इस एरिया में अब कोई और बिजनेस नहीं कर सकते क्योंकि आपने वो बी को बेच दिया है। अगर आप उसी एरिया में उसी नाम से बिजनेस करेंगे तो लोग फिर बी के पास फिर नहीं आएंगे, तो क्या फायदा हुआ बी के खरीदने से आपका रेस्टोरेंट। तो ये आप कर सकते हैं, अगर आपने किसी बिजनेस का गुडविल बेच दिया है तो आपके ऊपर रिस्ट्रेंट इन ट्रेड लगाया जा सकता है, लेकिन बस एक ही एक्सेप्शन है, वैसे आप ऐसे एग्रीमेंट नहीं कर सकते जिससे आप किसी का ट्रेड रिस्ट्रेंट कर दें, ठीक है। अब आया agreement in restraint of legal proceeding, भाई 10 लाख रुपए लो, मेरे ऊपर केस मत करना, वॉइड, ठीक है, ये भी गलत है। हाँ, ये हो सकता है कि आप डिसाइड कर लें कहां केस करना है। जैसे मान लीजिए आप रहते हैं कलकत्ता में, ए, आपका बिजनेस आप जिसके साथ कर रहे हैं वो रहता है दिल्ली में, और जो आपकी डील हुई वो हुई मुंबई में। अब कोई अगर मुद्दा आता है, कोई बहस होती है, कोई भी डिस्प्यूट होता है, तो केस कैलकाटा में भी हो सकता है, मुंबई में भी हो सकता है, दिल्ली में भी हो सकता है। अब एक जगह आप चूज कर सकते हैं कि देखो कलकत्ता में ही केस करेंगे अगर हमारे बीच में डिस्प्यूट होता है, या मुंबई में ही केस करेंगे जहां पे हम दोनों का बिजनेस हो रहा है, जहां पे हम दोनों की ट्रेडिंग हो रही है, या फिर जहां तुम रहते हो दिल्ली में वहीं केस करेंगे, जहां मैं रहता हूं, जहां बिजनेस हो रहा है, या जहां तुम रहते हो। तीनों जगह केस हो सकता है, तीनों कोर्ट के पास ज्यूरिसडिक्शन है, तीनों कोर्ट के पास ज्यूरिसडिक्शन है। हाँ, आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि किस ज्यूरिसडिक्शन में केस करना है। आप दोनों ये डिसाइड कर सकते हैं भाई देखो हमारे बीच में डिस्प्यूट होगा तो कलकत्ता में ही केस करेंगे, या फिर ये कर सकते हैं कि मुंबई में ही करेंगे या दिल्ली में ही करेंगे। आप ये अग्रीमेंट नहीं कर सकते हैं कि भाई मेरे ऊपर केस ही मत करना, 10 लाख रुपए ले लो ना। Agreement in restraint of trade void होता है, agreement in restraint of marriage void होता है, agreement in restraint of legal proceeding void होता है। ठीक है, समझ गए, सिंपल। या हमने एडीआर जब पढ़ रहे थे, अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, याद करिए एडीआर में भी मैंने बताया था कि एक एडीआर अग्रीमेंट होता है ना, एडीआर अग्रीमेंट कह रहा हूं, आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट होता है, या आपके कॉन्ट्रैक्ट में एक आर्बिट्रेशन क्लॉज होता है।
ठीक है, तो उसमें आप यही लिखते हैं ना कि अगर हमारे और तुम्हारे बीच में कोई डिस्प्यूट होता है तो हम कोर्ट नहीं जाएँगे, हम आर्बिट्रेशन कराएँगे, तो ये भी अलाउड है, ये भी अलाउड है, ठीक है। लीगल प्रोसीडिंग वाले की बात कर रहा हूँ, ठीक है। ट्रेड में तो एक ही एक्सेप्शन था, कौन सा? गुडविल बेचने वाला, ठीक है। उसके बाद क्या है? उसके बाद है 29, agreements meaning of which is uncertain or not capable of being certain, void, ठीक है। इसका क्या मतलब है? देखिए वही वाला एग्जांपल है, सर्टेनिटी नहीं है एग्रीमेंट में, ठीक है, सर्टेनिटी नहीं है, मतलब कंसेंसस एड इडम नहीं हुआ, मतलब वही ऑयल वाला एग्जांपल यार, ए और बी है, बी ऑयल का ही ट्रेडर है, ए कहता है कि मुझे तेल बेचो, बी कहता है बेच दूँगा, लेकिन कौन सा तेल, सर्टन नहीं है ना, agreements not capable of being certain हो गया ना, ये सर्टन ही नहीं है, ठीक है। या फिर ए बी से कहता है कि मैं तुम्हें अपना सफेद घोड़ा बेचूँगा 500 रुपए में या 800 रुपए में, अरे इसका क्या मतलब है, ये भी अनसर्टेन है, ये भी अग्रीमेंट वॉइड हो जाएगा, ठीक है। अच्छा अगली चीज, अगली चीज जो है वो बहुत सिंपल है, सेक्शन 30। देखिए 23 से चालू किया था, याद रखिए 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, ठीक है, ये सब लाइन से वो ही चीजें हैं जो अग्रीमेंट वॉइड होते हैं, ठीक है। या 25 एक ऐसी चीज थी जहाँ पे अग्रीमेंट वैलिड था, ठीक है, बिना कंसिडरेशन के, बाकी सब वॉइड के ही हैं, ठीक है। Agreement by way of wager void, wager करना, किसी चीज पे पै-, पैसा लगाना जो कि हाँ आपको मालूम ही है, सट्टा लगाना, ठीक है, बेसिकली बेटिंग, ठीक है, ये भी क्या होते हैं, वॉइड होते हैं इंडिया में, Indian Contract Act के अंदर, ठीक है। ओके, तो 23 से 30 तक हो गया आपका, सारे वॉइड एग्रीमेंट आपने देख लिए। अब ठीक है, अब कुछ आपके सिलेबस में डिफरेंसेस बताए गए हैं। कोअर्शन और अनड्यू इन्फ्लुएंस के बीच का डिफरेंस आपको मालूम ही है, दोनों की डेफिनेशन आपको अच्छे से आज मैंने बता दी, आप कर ही लेंगे। उसके बाद वॉइड और वैलिड कॉन्ट्रैक्ट में डिफरेंसेस। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट कभी कॉन्ट्रैक्ट बनते ही नहीं है, उनमें कोई भी एसेंशियल, कोई एक एसेंशियल चीज फुलफिल नहीं हो रही होगी, शायद ऑफर एक्सेप्टेंस में दिक्कत हो। वो छह चीजें याद करिए जो essentials of a valid contract था। Free consent of parties competent to contract for a lawful object with a lawful consideration and not expressly barred with an intention to create legal relationship. ठीक है, ये छह चीजें होंगी तो वैलिड होगा कॉन्ट्रैक्ट, ये छह चीजें नहीं होंगी तो वॉइड होगा। ठीक है, कोअर्शन और मिसरिप्रेजेंटेशन में भी अंतर आपको बता चुके हैं। ठीक है, अब क्या था, वैलिड वॉइड भी और फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन में भी बता चुके हैं। फ्रॉड वो उन चार चीजें को याद करिए जो मैंने बताया था। मिसरिप्रेजेंटेशन आपको समझ में आ गया, इंटेंशनल नहीं होता है मिसरिप्रेजेंटेशन, असर्शन होती है जो ट्रू नहीं होती है लेकिन वो फ्रॉड की तरह नहीं होती है। ठीक है, उसके बाद क्या है, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट और वॉइड एग्रीमेंट। ठीक है, वॉइड हमेशा एग्रीमेंट होगा, तेईस से लेकर के तीस तक आज हमने देख लिया वॉइड एग्रीमेंट्स। ठीक है, और वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के एसेंशियल्स आपको बता चुका हूं, तो आप डिफरेंसेस भी बड़े आराम से कर लेंगे। Indian Contract Act काफी थ्योरेटिक, काफी लॉजिकल सा है। ठीक है, आप अपने आसपास रोज ही देखते हैं इस टाइप की चीजें, तो आप आंसर प्रोड्यूस कर लेंगे, ये कोई बहुत मुश्किल सब्जेक्ट नहीं है। Thank you, have a nice day.